मेरा हो मन स्वदेशी, मेरा हो तन स्वदेशी,
चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
भी मेरा होवे कफन स्वदेशी।
मैं भारत को भारतीयता की मान्यता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं, उस काम में लगा हूं, उस काम में लगा हूं।
आपको SARDI हो गई, SARDI, तो SARDI की सबसे अच्छी औषध स्वयंपाक घर में है आल का रस। आल है ना, आल, जिंजर, अदरक, उसका रस निकालो और उसमें थोड़ा मध मिलाओ, मध माने शहद, और उसको गर्म करके पी लो, तो SARDI, KHANSI, बुखार, जुकाम सब ठीक करता है। और आल के रस में थोड़ा तुलसी का रस मिलाओ और मध मिला के गर्म करके पी लो, तो दस साल पुरानी भी SARDI हो तो मिटा दे। और जिंदगी में कभी भी SARDI ना हो इसके लिए बहुत अच्छी औषध है रात को दूध पीना, उसमें हड़द मिला के पीना सोने से पहले। हड़द का दूध कोई भी पिए तो जिंदगी में कभी भी SARDI, KHANSI, बुखार और टॉन्सिल की बीमारी जो बच्चों को होती है ये कभी नहीं होती। अपने स्वयंपाक घर में ऐसी बहुत औषध है। हमारे स्वयंपाक घर में एक अच्छी औषध है जो ताप बुखार में बहुत काम आती है, वो औषध यही है, तुलसी का रस। तुलसी का रस ले लो। और एक आयुर्वेदिक औषध आती है, एक आयुर्वेदिक औषध आती है, उसका नाम है छोटी पीपर। सुना है कभी छोटी पीपर? मराठी में क्या कहते हैं छोटी पीपर? बिल्कुल छोटी सी काले रंग की होती है। नहीं, लवंग नहीं, लवंग अलग चीज है, पीपर। आप ऐसा करना, आयुर्वेद की दुकान में जाना, उसको बोलना, वो देगा। छोटी पीपर बिल्कुल ऐसी होती है जैसे काली मिर्च होती है, वैसी होती है, लंबी सी होती है। उसको घिसकर उसका पाउडर और थोड़ा सा तुलसी का रस और मध, ये तीनों मिलाकर पीने से कितना भी ताप हो, कितना भी बुखार हो, खत्म हो जाता है।